अक्सर कहा जाता है कि राजनीति में क्या हो जाए बाएं हाथ से दाएं हाथ को पता नहीं होता। ऐसा ही कुछ हुआ एग्जिट पोल के बाद आ रहे नतीजों में, जहां बीजेपी के 400 पार के नारे को झटका लगा है, वही अब 300 के लिए हो गई है। आज जो नतीजे आए हैं वो बीजेपी को सोचने के लिए मजबूर करने वाले हैं। कहां कमी रह गई ये तो अब मंथन का विषय है, लेकिन जिन राज्यों के बल पर बीजेपी नेता हुंकार भर रहे थे, उनमें से सबसे भरोसे वाले राज्यों ने ही उसका साथ नहीं दिया। एक दो नहीं, कुल चार बड़े राज्यों से बीजेपी को कतई इस नतीजे की आहट नहीं थी। चुनाव से पहले जनता कब किस करवट बैठेगी, इसका केवल अनुमान लगाया जा सकता है। हकीकत का सामना तो रिजल्ट के दिन ही होता है। बीजेपी में अब लंबे समय तक नतीजे को लेकर मंथन का दौर चलेगा, वजह भी सामने आएंगी, लेकिन नतीजे बता रहे हैं कि बीजेपी को देश के सबसे बड़े राज्य उत्तर प्रदेश का साथ नहीं मिला। इसके अलावा राजस्थान और महाराष्ट्र ने भी बीजेपी को झटका दिया है। बीजेपी को सबसे ज्यादा बेहतरीन परिणाम की उम्मीद पश्चिम बंगाल से थी, लेकिन एक बार फिर ममता बनर्जी बीजेपी पर भारी पड़ी हैं। यानी यूपी, राजस्थान, महाराष्ट्र और पश्चिम बंगाल में बीजेपी के साथ खेला हो गया है, जबकि साल 2019 के चुनाव में इन राज्यों में बीजेपी का बेहतरीन प्रदर्शन था। बीजेपी को उम्मीद थी कि इस बार पिछले चुनाव से भी ज्यादा सीटें इन राज्यों से खाते में आएंगी, लेकिन झटका ऐसा लगा है कि ज्यादा की बात छोड़िए, पिछले चुनाव से भी कम सीटें बीजेपी को मिलती दिख रही हैं। सबसे बड़ा झटका बीजेपी को उत्तर प्रदेश से लगा है, जहां 80 लोकसभा सीटों में से NDA की आधी सीटों पर भी जीत होती नहीं दिख रही है, जबकि पिछले चुनाव में सिर्फ बीजेपी को यूपी में बासठ सीटों पर जीत मिली थी और अब की बार 40 से कम सीटों पर सिमटती दिख रही है। इस तरह यूपी में बीजेपी को कम से कम 25 सीटों का नुकसान हुआ है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।